नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राम वर्मा और स्वागत है आपका CG education news YouTube channel पर। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबाना ना भूलिए, क्योंकि यहाँ पर आपको छत्तीसगढ़ की शिक्षा से जुड़ी हुई हर छोटी बड़ी खबरें, स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी की खबरें लगातार आपको मिलती रहेगी। तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं आज की खबरों के बारे में। तो पहली जो खबर आ रही है तो ये है परीक्षा में मिले कम नंबर, छात्र पहुंचेंगे यूनिवर्सिटी। तो ये जो खबर है वो बिलासपुर से आ रही है। तो ऑनलाइन परीक्षा में कम नंबर देने की शिकायत करते हुए छात्रों ने ATAL UNIVERSITY के कुल सचिव को ज्ञापन सौंपा है। छात्रों ने बताया कि करीब सभी कॉलेज के छात्रों को ऑनलाइन परीक्षा के बाद जारी किए गए परिणामों में 75 से पंचानवे प्रतिशत तक अंक दिए गए हैं, लेकिन एनडीआर कॉलेज के छात्रों को सिर्फ 40 से उनचास प्रतिशत अंक दिए गए हैं। यह छात्रों के साथ भेदभाव है। छात्रों ने कुल सचिव को बताया कि एमकॉम प्रीवियर की मनीषा कपाड़िया, पीयूषा बुनकर, दुर्गेश साहू, कार्तिक राम, चंद्र प्रकाश व अन्य छात्रों को बहुत कम अंक दिए गए हैं। ये छात्र पहले प्रथम श्रेणी से पास होते रहे हैं। छात्रों ने ATAL UNIVERSITY छात्र संघ परिषद के सचिव मनीष मिश्रा को भी मामले की जानकारी दी है और ज्ञापन सौंपने वालों में अमिताभ वैष्णव, प्रवीण देवांगन, प्रकाश देवांगन, चंद्र कार्तिक, दुर्गेश, पीयूषा, मनीषा व अन्य छात्र शामिल रहे। तो भाई ये थोड़ी सी लापरवाही हुई है, तो इसको ठीक किया जाना चाहिए। उसके बाद जो अगली खबर जो आ रही है तो वो है जशपुर नगर से। तो क्षेत्र की आदिवासी बालिका ने कानून की पढ़ाई के लिए CLAT 2021 के एग्जाम में छत्तीसगढ़ से तीसरा रैंक और देश में पंद्रहवां स्थान हासिल किया। जशपुर की रहने वाली और मुंगेली में पदस्थ मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी की सुपुत्री स्टेफी लकड़ा ने इस उपलब्धि से प्रदेश का नाम रोशन किया है। और मैं अपने चैनल CG EDUCATION NEWS की तरफ से इन्हें कॉन्ग्रेचुलेसन देना चाहता हूं। तो इन्होंने लगभग साठ हज़ार छात्र इस परीक्षा में शामिल हुए थे, जिसमें जनरल कैटेगरी में स्टेफनी का रैंक जो है चार हज़ार नौ सौ उन्यासी रहा। तो इसको हम बहुत बहुत बधाई देना चाहते हैं अपने चैनल की तरफ से। देश में पंद्रहवां स्थान प्राप्त किया है और छत्तीसगढ़ में तीसरा स्थान। उसके बाद जो अगली खबर जो आ रही है तो वो कांकेर से है। तो अट्ठाईसवें राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस में जिले के दो विद्यार्थियों के राष्ट्रीय स्तर पर चयनित होने पर कलेक्टर चंदन कुमार ने पुरस्कृत किया और बधाई दी। तो विकासखंड कांकेर के शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय पटौद के कक्षा बारहवीं की छात्रा कुमारी लीसा साहू एवं आकांक्षा साहू ने गाइड टीचर एवं व्याख्याता प्रमीला साव के मार्गदर्शन में औषधि पौधों द्वारा परंपरागत उपचार प्रणाली पर प्रोजेक्ट तैयार किया था, जिसे जिला स्तर से चयन कर राज्य स्तर पर भेजा गया था और वहां से राष्ट्रीय स्तर के लिए चयनित हुए थे, जिसके फलस्वरूप उन्हें पाँच हजार रुपये नगद एवं प्रमाण पत्र से पुरस्कृत किया गया। तीनों इन्हें भी हम अपने चैनल की ओर से हार्दिक बधाई देना चाहते हैं। तो उसके बाद जो अगली खबर जो आ रही है तो वो कवर्धा से है। तो इस बार हायर सेकेंडरी परीक्षा में कवर्धा जिले की बात हो रही है, तो इस बार हायर सेकेंडरी परीक्षा में शामिल कुल 9,216 विद्यार्थियों में से 9,205 परीक्षार्थियों ने परीक्षा उत्तीर्ण की है। इस बार कोरोना संक्रमण के चलते परीक्षार्थियों ने घर परीक्षार्थियों से घर से बैठकर परीक्षा ली गई, जिसमें कुल 8,931 परीक्षार्थियों ने प्रथम श्रेणी में परीक्षा उत्तीर्ण की है, जबकि 112 ने द्वितीय श्रेणी और मात्र एक बालक ने तृतीय श्रेणी में परीक्षा उत्तीर्ण की है। लेकिन जिले में संचालित शासकीय महाविद्यालय में इन विद्यार्थियों के लिए दाखिले की राह आसान नहीं दिखाई दे पड़ रही है और उन्हें चक्कर पे चक्कर काटने पड़ रहे हैं। यहाँ बताना लाजमी होगा कि कबीरधाम जिला मुख्यालय कवर्धा में पीजी कॉलेज और शासकीय कन्या महाविद्यालय सहित नगर पंचायत बोड़ला, सहसपुर लोहारा, पांडातरई, पंडरिया, पिपरिया और कुकदूर सहित आठ महाविद्यालय संचालित है। लेकिन इन सभी महाविद्यालयों में हायर सेकेंडरी की परीक्षा उत्तीर्ण करके आए इन परीक्षार्थियों के लिए उपलब्ध सीटों की बात की जाए तो करीब 3500 विद्यार्थियों के लिए ही विभिन्न संकायों में सीटें उपलब्ध है, जबकि स्टूडेंट 9000 है। तो आप सोच सकते हैं 9000 स्टूडेंट के लिए सिर्फ 3500 सीटें उपलब्ध है। प्राप्त आंकड़ों के मुताबिक जिले के कवर्धा पीजी महाविद्यालय में बीए के करीब 490, बीएससी की 380, बीकॉम की 150, कवर्धा कन्या महाविद्यालय में बीए की करीब 300, बीएससी की 200, बीकॉम की 60 और बोड़ला महाविद्यालय में बीए के 200, बीएससी के एक सौ अट्ठावन, बीकॉम के 180, पांडातरई शासकीय महाविद्यालय में बीए के करीब 140, बीएससी के 120, बीकॉम के 60, शासकीय महाविद्यालय पिपरिया में बीए के करीब 150, बीएससी के 190, बीकॉम के 30, शासकीय महाविद्यालय सहसपुर लोहारा में बीए के लिए 300, बीएससी के लिए 100, बीकॉम के लिए 60 तथा पंडरिया शासकीय महाविद्यालय में बीए के करीब 260, बीएससी के 160, बीकॉम के 50 सीट है। तो अब ये देख सकते हैं कि स्थिति का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 9000 स्टूडेंट के लिए सिर्फ 3500 सीटें उपलब्ध है, तो कितने मुश्किल है इस बार एडमिशन। उसके बाद जो जब आगे बढ़ते हैं तो अगला जो खबर आ रहा है वो नांदगांव जिले में उन्नीस शासकीय महाविद्यालय का संचालन संचालन किया जा रहा है, लेकिन एक दर्जन से अधिक महाविद्यालय में अभी भी प्राचार्य के, प्रभारी प्राचार्य के भरोसे संचालित हो रहे हैं। जिला मुख्यालय स्थित स्वशासी दिग्विजय महाविद्यालय से लेकर शिवनाथ विज्ञान महाविद्यालय में स्थायी प्राचार्य की कमी खल रही है। बार बार ध्यान आकृष्ट कराए जाने के बाद भी स्थायी प्राचार्य की नियुक्ति नहीं कराई जा रही है। प्राध्यापकों की कमी होने से अध्ययन, अध्यापन से लेकर अन्य विभागीय कार्यों पर भी असर पड़ रहा है। विभागीय सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक घुमका, रामाटोला, डोंगरगांव, डोंगरगढ़, अंबागढ़ चौकी, खैरागढ़, कमला देवी महिला महाविद्यालय के साथ साथ ठेलकाडीहा में कुछ वर्ष पहले महाविद्यालय की सौगात दी गई थी, जहां पर नियमित प्राचार्य तो है, लेकिन जिले के सबसे बड़े महाविद्यालय के रूप में शुमार होने वाले शासकीय दिग्विजय महाविद्यालय विगत दो वर्षों से प्रभारी प्राचार्य के भरोसे संचालित किया जा रहा है। तो जिले में एक दर्जन से अधिक कॉलेजों में प्राचार्य के पद जो है रिक्त है। उसके बाद जो अगली खबर जो आ रही है तो राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान ने एनआईओएस ने अक्टूबर नवंबर 2021 में होने वाले कक्षा दसवीं और बारहवीं पब्लिक एग्जाम का नोटिस जारी किया है। इस परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। एनआईओएस की ऑफिशियल वेबसाइट nios.ac.in पर शेड्यूल जारी किया गया है। रजिस्ट्रेशन शुरू होने की तारीख 27 जुलाई 2021 और रजिस्ट्रेशन की अंतिम तारीख जो है 16 अगस्त 2021 है। वही लेट फीस के साथ रजिस्ट्रेशन 17 अगस्त से 26 अगस्त तक कर सकते हैं। उसके बाद कॉन्सिलेटेड लेट फीस के साथ रजिस्ट्रेशन 27 से अगस्त से 6 सितंबर तक कर सकते हैं। लेट फीस सौ रुपये और कौंसुलेटेड लेट फीस जो है पंद्रह सौ रुपये लगेगी। उसके बाद जो अगली खबर जो आ रही है वो गेवरा दीपका से आ रही है। तो एस दीपका के सेंट थॉमस स्कूल में बच्चों के सामने एक नई मुसीबत आन पड़ी है। यहाँ अध्ययनरत बच्चे जो कि शुरू से अभी तक कक्षा दसवीं की परीक्षा पास कर चुके हैं, लेकिन अब इन्हें कक्षा ग्यारहवीं में एडमिशन के लिए फिर से नया रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, उसके बाद इंटरव्यू पास करना पड़ेगा। और यदि सीबीएसई के नियम अनुसार स्कूल में कुल 45 सीट दी गई है, यदि बच्चे अंडर 45 में आते हैं तब उनका इस स्कूल में एडमिशन हो पाएगा। इस समस्या को लेकर पालकों ने कांग्रेसी नेता तनवीर अहमद से मुलाकात कर समस्या गिनाई। इस पर तनवीर अहमद द्वारा समस्या के समाधान के लिए जिला शिक्षा अधिकारी एवं कलेक्टर कोरबा स्कूल शिक्षा मंत्री छत्तीसगढ़ शासन कोरबा सांसद ज्योत्सना महंत एवं विधायक पुरुषोत्तम कंवर के नाम ज्ञापन देकर विद्यार्थियों के भविष्य को देखते हुए तत्काल विद्यालय प्रबंधन को निर्देशित कर इसी विद्यालय में विद्यार्थियों को कक्षा ग्यारहवीं प्रवेश दिलाने की अपील की है। वहीं स्कूल प्रबंधन का कहना है कि हमारे यहाँ सीबीएसई के नियम अनुसार ग्यारहवीं में एडमिशन के लिए सीबीएसई द्वारा केवल 45 बच्चों को ही अनुमति दी गई है। हम सीबीएसई के नियम से बाध्य है, इससे ज़्यादा एडमिशन नहीं ले सकते। तो यहाँ पर प्रॉब्लम हो गई है कि स्कूल वाले कह रहे हैं कि सिर्फ पैंतालीस बच्चों के लिए ही सीटें उपलब्ध है। जब ऐसी मुसीबत है तो शुरू से जब दसवीं तक यहाँ लोग पढ़े हैं तो ग्यारहवीं में भी उनका एडमिशन वहीं पर होना चाहिए। तो देखिए आगे क्या होता है, जैसे कोई अपडेट आएगा आपको जानकारी मिलेगी। उसके बाद जो अगली खबर जा रही है वो रायपुर से है। तो यहाँ पर प्रदेश में दो अगस्त से स्कूल खुलने जा रहे हैं और फिलहाल दसवीं बारहवीं के कक्षाएं लगेगी और बाकी के जो प्राइमरी है उनके लिए पंचायत स्तर पर उनसे सलाह मशवरा करके और पालकों की सहमति से खोले जाएंगे। लेकिन यहाँ पर जो है सभी शिक्षकों और स्टाफ को वैक्सीन लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। अब तकनीकी स्टूडेंट को तत्काल में मार्कशीट मिल सकेगा। तकनीकी विश्वविद्यालय ने छात्र छात्राओं की सुविधा को ध्यान में रखते हुए व्यवस्था लागू की है। इसके लिए संबंधित कॉलेजों को छात्र छात्राओं की जानकारी ईमेल के जरिए तकनीकी विश्वविद्यालय को भेजनी होगी। जिन छात्र छात्राओं की अंक सूची CSVTU से प्राप्त नहीं हुई है या किसी कारण तत्काल आवश्यकता होने पर अंक सूची उपलब्ध कराई जाएगी। संबंधित महाविद्यालय को हार्ड कॉपी के साथ सॉफ्ट कॉपी की Excel sheet, roll number, enrolment number, नाम तथा सेमेस्टर कॉलम बनाकर विश्वविद्यालय को भेजना होगा। इसके बाद ही तकनीकी विश्वविद्यालय द्वारा तत्काल मार्कशीट जारी किया जाएगा। तो एक प्रकार से आपके लिए सुविधा है। उसके बाद जो अगली खबर जो आ रही है तो ये है नगरी सिवाहा सिहावा से। तो सिरसिदा निवासी आदिवासी कांग्रेस के जिला अध्यक्ष टेश्वर सिंह ध्रुव की पुत्री तमन्ना ध्रुव का चयन EKLAVYA AWASIYA VIDYALAYA कुकरेल पत्थरीडीह के लिए हुआ है। चयन होने पर बिरादर सिंह ध्रुव, सुकंतिन ध्रुव, पटेश्वर ध्रुव सिंह, बबीता ध्रुव माही ने बधाई दी है। तो हम भी अपने चैनल की तरफ से इन्हें बधाई देते हैं। उसके बाद जो अगली खबर जो आ रही है वो दुर्ग से। तो दुर्ग की साहिस्ता सहायक प्रधानाध्यापक भौतिकी परीक्षा में पूरे प्रदेश में नौवां स्थान प्राप्त करते हुए चयनित हुई है। तो साहिस्ता बचपन से प्रतिभावान छात्र रही है। बीएससी की परीक्षा में भी उन्होंने यूनिवर्सिटी में टॉप की थी। तो इन्हें हम अपने चैनल की तरफ से बधाई देना चाहते हैं। उसके बाद जो अगली खबर जो आ रही है वो रायपुर से आ रही है। तो छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग ने स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम 2020 के इंटरव्यू से शेड्यूल जारी कर दिए हैं। चिन्हांकित अभ्यर्थियों के इंटरव्यू 16 अगस्त से 20 अगस्त तक होंगे। अभ्यर्थियों को साक्षात्कार तिथि के एक दिन पूर्व दस्तावेजों का सत्यापन कराना होगा। इस संबंध में जारी सूचना पत्र अनुसार जल संसाधन, लोक निर्माण, लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी, पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग अंतर्गत सहायक अभियंता सिविल, विद्युत यांत्रिकी एवं विद्युत के नवासी पद विज्ञापित किए गए हैं। उसके बाद जो अगली खबर जो आ रही है वो जगदलपुर से आ रही है। तो एकलव्य आदर्श विद्यालय में प्रवेश के लिए मेरिट सूची जारी कर दी गई है। आदिवासी विकास विभाग के सहायक आयुक्त ने बताया कि करपावंड, बेसुली, तोकापाल, लोहंडीगुड़ा, बास्तानार और दरभा में संचालित एकलव्य आदर्श विद्यालय में कक्षा छठी में प्रवेश हेतु आयोजित परीक्षा परिणाम के आधार पर अंतिम मेरिट सूची जारी कर दी गई है। यह सूची आदिवासी विभाग के कार्यालय के साथ ही सभी खंड शिक्षा अधिकारियों के कार्यालय में भी उपलब्ध है। उसके बाद जो अगली खबर जो आ रही है वो धमतरी से आ रही है। तो कोरोना वायरस संक्रमण से मृत व्यक्तियों के लिए बेसहारा एवं अनाथ हुए बच्चों को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए प्रदेश शासन द्वारा छत्तीसगढ़ महतारी दुलार योजना 2021 लागू की गई है। तो जिले में उक्त योजना का लाभ देने के लिए ऐसे परिवारों का सर्वे कराकर उन्हें आवेदन प्राप्त किए गए हैं। जिला शिक्षा अधिकारी ने बताया कि पूर्व में जो भी आवेदनगण इस योजना अंतर्गत आवेदन करने से वंचित रह गए हैं, उनसे आवेदन मंगाए गए हैं। उन्होंने बताया कि सिर्फ ऐसे आवेदक ही जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में उपस्थित होकर आगामी पाँच अगस्त तक आवेदन कर सकते हैं, जिन्होंने पूर्व में फॉर्म नहीं भरा हो। आवेदक बच्चों का फोटो, आधार कार्ड, मृतक बच्चे माता पिता का कोविड नाइन्टीन से मृत होने का प्रमाण पत्र एवं बच्चे या जो भी अभिभावक हो उसका बैंक का पासबुक फोटोकॉपी के साथ कार्यालयीन समय में जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में उपस्थित होकर फॉर्म प्राप्त कर जमा कर सकते हैं। उसके बाद अगली जो खबर आ रही है वो डोंडी लोहारा से आ रही है। तो स्वामी आत्मानंद शासकीय अंग्रेजी माध्यम शाला डोंडी लोहारा में कक्षा एक से ग्यारहवीं तक प्रवेश जारी है। रिक्त सीट पर अंग्रेजी माध्यम के विद्यार्थी दो दिवस के अंदर प्रवेश लेवे। कक्षा आठवीं में दो सीट और कक्षा दसवीं में सोलह सीट और कक्षा ग्यारहवीं में गणित विषय में तेरह सीट तथा विज्ञान में ग्यारह सीट अभी खाली है। तो जाइए फटाफट से एडमिशन करवाइए। उसके बाद जो अगली खबर आ रही है वो बिलासपुर से आ रही है। तो स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विद्यालय योजना के अंतर्गत जिले में शिक्षकों की संविदा भर्ती के लिए अंतिम पात्रता सूची का प्रकाशन कर दिया गया है। साक्षात्कार तीन अगस्त से शुरू किया जा रहा है। अंतिम सूची का अवलोकन जिले की सरकारी website W W W dot Balodabazar dot G O V dot in पर किया जा सकता है। गौरतलब है कि जिले के पांच विकासखंड बिलाईगढ़, कसडोल, पलारी, भाटापारा एवं सिमगा में प्रस्तावित अंग्रेजी माध्यम स्कूल के लिए शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया जारी है। उसके बाद जो अगली खबर आ रही है तो राजनांदगांव से। तो श्रेष्ठ योजना के अंतर्गत आकांक्षी जिला राजनांदगांव में अनुसूचित जाति के कक्षा नौवीं से पाँच एवं कक्षा ग्यारहवीं से सात कुल बारह बच्चों का चयन परीक्षा के माध्यम से मेरिट के आधार पर किया जाना है। इस योजना में जिले से चयनित बारह छात्र छात्राओं को अंग्रेजी माध्यम के विद्यालयों में निःशुल्क आवासीय अध्ययन की सुविधा शासन द्वारा दी जाएगी।
जिले से इस वर्ग के इच्छुक छात्र एवं पालकों की सहमति अनिवार्य होगी। पालकों का वार्षिक आय दो लाख पचास हजार रुपये से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चयन परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु अपने संस्था के प्राचार्य एवं विकासखंड शिक्षा अधिकारी से संपर्क कर सकते हैं। विकासखंड मुख्यालय में चयन परीक्षा का आयोजन 30 July 2021 को किया जाएगा। उसके बाद जो अगली खबर जो आ रही है तो जांजगीर चांपा से आते तो जिले के आठ नवीन स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट महा उत्कृष्ट माध्यम विद्यालय में प्रारंभ करने की स्वीकृति प्रदान की गई है। इन अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में व्याख्याता, प्रधान पाठक, शिक्षक, सहायक शिक्षक के पदों पर संविदा भर्ती हेतु ऑनलाइन आवेदन 11 अगस्त शाम पाँच बजे तक आमंत्रित किए गए हैं। इच्छुक एवं पात्र व्यक्ति जिले की वेबसाइट ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। विस्तृत जानकारी के लिए जिले के वेबसाइट का अवलोकन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज की डेट में छत्तीसगढ़ की शिक्षा से जुड़ी हुई सभी खबरें। ये खबरें आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिए तथा ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबाना ना भूलिए। तो मिलते हैं अगले अगले वीडियो में। धन्यवाद।